आप भी मेरी तरह शाम को Snacks खाना पसंद करते हैं। मैं थोड़ी भुक्खड़ टाइप की हूँ, इसके लिए मुझे शाम को कुछ न कुछ खाना बहुत ही पसंद है। तो चलिए हेल्दी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने लिए हैं दो ब्रेड। ये वाइट ब्रेड है, अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, लेकिन क्या करें, आज मेरे घर में ब्राउन ब्रेड नहीं था, इसके लिए मैं थोड़ा काम चला रही हूँ इस वाइट ब्रेड से। कटोरी की सहायता से यहाँ पर ब्रेड में हम राउंड शेप देंगे। ये दोनों जो पार्ट हमने बनाए हैं ये हमें आगे काम आने वाले हैं। अब दोनों का शेप देके हो चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। यहाँ पर मैंने लिया है मिक्सिंग बाउल। एक एक करके सारे अंडे हम उसमें तोड़ डालेंगे और चेक करेंगे कोई छिलका तो नहीं गिर गया, पूरा क्लियर है। अब इसमें ऐड करेंगे कुछ वेजीज। यहाँ पर मैंने लिया है प्याज छोटा छोटा कट किया हुआ, टमाटर छोटे छोटे कट किए हुए और तीखे के लिए डाल देंगे हरी मिर्च और उसी के साथ डालेंगे हरा धनिया। ये सारी चीज़ें इजीली मेरे फ्रिज में अवेलेबल हो जाती हैं। तो और उसी के साथ यहाँ पर मसाले ऐड करने हैं, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार डाल के इन अंडों को इन वेजेस के साथ अच्छे से मिक्सिंग मिक्सिंग करके हमें मिक्स करना है। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब इस बाउल को रख देंगे हम साइड में और चलते हैं हम किचन की तरफ। किचन की तरफ आ चुके हैं। यहाँ पर मैंने एक नॉन स्टिक पैन रख दिया है, यहाँ कोई तेल का मैंने इस्तेमाल नहीं किया। और जो साइड के कवर थे ना ब्रेड के, वो यहाँ पर मैंने तवे के ऊपर डाल दिए हैं। और जो अंडा वेजिस के साथ मैंने मिक्स करके लिया था वो इनके बीच में हमें डाल देना है। जितना उसमें कवर हो सके उतना डालेंगे, और नहीं डालेंगे। और उसी के साथ यहाँ पर डालेंगे हम चीज़। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हो तो चीज़ को स्किप कर सकते हैं, लेकिन बच्चों को चीज़ ज़्यादा पसंद है, इसके लिए मैंने इसमें चीज़ भी ऐड कर दिया है। और जो राउंड शेप बना के लिया था ब्रेड का, वो इसके ऊपर हमें कवर करके लेना है। बाद में इसको हम ढककर एक दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। गैस का फ्लेम कर देंगे स्लो। और यहाँ पर मैंने ढक्कन खोल के देखा और इसको हम दूसरी तरफ भी पलटा लेंगे, जैसे कि दोनों तरफ अच्छे से ये पक जाए। ब्रेड के अंदर हमने जो चीज़ अंडा वेजिस के साथ डाला है वो अच्छे से पकना चाहिए। इसके लिए हमें दोनों तरफ इसको पकाना है, वो भी धीमी आंच पर। यहाँ पर चीज़ वाला अंडा ब्रेड बनके रेडी हो चुका है। यहाँ आप ये खा भी सकते हैं, लेकिन अगर आप अपने बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसके ऊपर आप बटर लगा के दीजिए। ऊपर से क्रंची, अंदर से सॉफ्ट, खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा और बच्चे बहुत ही चाव से खाएंगे। आप दोनों काम कर सकते हैं, अपने लिए ऑयल फ्री बना लीजिए और बच्चों के लिए बटर के साथ बना लीजिए। आपको डबल मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं। यहाँ पर ऊपर और नीचे अच्छे से बटर लगा के हो चुका है। फाइनली यहाँ पर हमारा अंडा ब्रेड बन के रेडी है। फिर भी उसको हम दो मिनट एक्स्ट्रा सेकेंगे, जैसे कि हो ये खाने में ज़्यादा क्रंची लगे। अब कर देंगे गैस का फ्लेम बंद। अब इसको मैं एक चॉपिंग बोर्ड पर निकाल रही हूँ। इसको हम ट्रायंगल शेप में कट कर लेंगे, जैसे कि दिखने में ये बहुत ही बढ़िया लगे। देख सकते हैं ना, जब मैं कट करके दे रही हूँ अंदर की चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और अंडा भी अच्छे से पक चुका है। दोनों स्लाइस मैंने कट कर लिए हैं। अगर आप चाहें तो इसको आप गार्निशिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने मेयोनीज ली है वाइट वाली, उसके साथ इसको गार्निशिंग करके अपने बच्चों को खिलाऊंगी, जैसे कि उनको फील आ जाए कि ये मार्केट से लाया है लेकिन घर का हेल्दी Snacks है।